चतिसगर की राजुनीती के लिए एक बड़ी शती आज का दिन साबित हो रहा है बता दे की नहीं रहे भानु प्रतापूर विधायक मनोज मंजावी बड़ी जानकारी आपको दे रहे है भानु प्रतापूर विधायक मनोज मंजावी का निधन हो चुका है हार्ट अटेक से उनका निधन हुआ है बड़ी जानकारी आपको दे रहे है धमतारी के बठेना अस्पिताल में उन्होंने अपने आकरी सासे ली है नाथिया नवा गाओ पहुँचा पार्थिफ शरीर बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं उनके गाओ पहुँच चुका है उनका पार्थिफ शरीर संसद्य सची विशिशुपाल सोरी समेथ आला अधिकारी वहापर मौजूद है बताया जबा रहा है आज शाम चार बजे अंतिम संसकार किया जाएगा अंतिम संसकार में शामिल होंगे सीएम भुपेश वगैल अंतिम संसकार में विधान सभाध ध्यक्ष चरंदास महंत जी भी शामिल होंगे बड़ी जानकारी या बड़ी अपडेट इस वक्की आपके बीच आपको दे रहे हैं तो इस वक्की बड़ी जानकारी टीवी स्क्रीन पर आपके सामने कवासी लखमा भी आज शाम चार बज़े अंतिम संसकार करक्र में शामिल होंगे उचातिसगर की राजनिती के लिए आज का जो दिन है वो बड़ी शती यहां साबित हो रही है आज शाम चार बज़े मनोज मंडावी जी का अंतिम संसकार किया जाएगा तो नहीं रहे विधान सभा उपाध्यक्ष मनोज मंडावी जी बतार्दे की शाम चार बज़े अंतिम संसकार किया जाएगा जिसमें कवासी लखमा भी शामिल होंगे तो वहीं विधान सभा अध्यक्ष चरंदास महंत जी भी इहां पर शामिल होंगे और प्रदेश के मुखमान्ठी बुपेश बगहल भी तो मनोज मंडावी के निधन पर कॉंग्रेस और बीजेपी के नेताओं ने दुख जताया है आप खुछ सुनिए क्या कुछ कहना है बाटो रिस्ता का सम्मान्द रहने से हम लोग मजग में भी करते थे और नेतागिरी भी करते थे इसलिए समाजिक तरब से भी और राजनितिक तरब से भी बस्तर के बहुत अपूरती और नुक्सान आमको मिलेगा इसलिए कितना भी मैं बोलूँ ओक कम है कांगरेस पार्टी अपने इस होनहार नेता के निरंग से अस्तब्ध है पूरी कांगरेस पार्टी उनके शोप संतप परिजनों के साथ खड़ी हुई है हम सब उन्हें अपनी बिनम्न सद्धानिय अर्पित करते है एक युवा नेता के रूप में उभर करके सामने आये थे और एक कदावर नेता के रूप में यहां से विदा हुए है ना केवल परिवार के लिए और कांगरेस पार्टी के लिए बलकि मैं स्वस्ताओं 36 लड़ के लिए आपोर्णी चती है तो विधान सभा उपाद्यक्ष मनोज मनजावी का निधन हो चुका है बतादे की निधन पर सीम भुपेश बगहल ने भी दुख जताया है स्रीम ने अपने शोक संदेश में ये कहा है कि मनजावी वरिष्ट आदिवासी नेता थे मनोज मनजावी आदिवासी समाज के बड़े नेता थे वे आदिवासियों की समस्याओं को विधान सभा में प्रभावशाली ढंक से रखते थे मनजावी आदिवासी समाज को उननती के लिए सदेव प्रयासरत रहे है तुमों के मंत्री पुपेश बगहल ने ट्वीट करके अपना शोक चताया है मनजावी वर्ष आदिवासी नेता के आश्मे कधिवन पर दुख है मनजावी आदिवासी समाज के बड़े नेता थे वे आदिवासीों की समस्याओं को विधान सभा में प्रभावशाली धंग से रखते थे मनजावी आदिवासी समाज को उननती के लिए सदेव प्रयासरत रहते थे तो मुख्यमंत्री बुपेश बगेल ने क्या कुछ ट्वीट किया है या को टीवी स्क्वीन पर दिखा रहे हैं और ज्यादा जो अनकारी के साथ समध अता राजकुमार दूबे हमार साथ जुड़े हुए हैं कांकेर से एक बरुन का रुख कर लेते हैं राजकुमार देखिए कहा जा रहा है कि उनके गाव पार्थिव शरीर अप पहुंच चुका है जहां जो आम जनता है अब वो श्रत धांजली दे सकेंगी वहाँ पर दर्शुन करने के लिए पहुंच पाएंगे इसको लेकर क्या कुछ और जानकारिया सामने आरी है आगे अब किस तरह से कारेक्रम किया जाएगा पाएंगे कि अभी तक उनका साव जो है रखा हुआ है उसको उससे उतारा नहीं किया है पर पहुंच चुके हैं और जानकारी नहीं है उसके अनुसार से आज साम 4 बजे उनका अंसिन सार जी यहीं पास महीं किया जाएगा जिसमें तैयारिया प्रारम कर दी गई है और अंसिन संसकारा प्रदेश के मुक्यमंत्री भूपेज वगेल जी पिजान सार्बा के अध्यक्त अंदाव महन जी और मंत्री कवासी लग्म संक्या में अब जुट रहे हैं अंतिम धर्शन करने के लिए मैं चाहूंगे आप वहाँ पर उनके जो समर्थक हैं उनके जो लोग हैं उनसे आप बातचीत कीजिए क्योंकि अपने शेत्र के लिए और आदिवासी समाज के लिए वह बहुत कुछ सोचते थे उनके लिए हमे प्रदेश के मुखे मंत्री भुपेश बगहल भी वहां पर शामिल होंगे कौन कौन से बड़े वी आई पी परस्नालिटी हैं वो वहां पर शामिल हो सकते हैं और अभी तक जो जानकारी मिली हैं उसके अलावा जो आज पास के जो विधायक मोदै से उनका आने का सिल्पिला लगातार जारी है और अभी मैं देख पा रहा हूं कि कांकेर लोग सब अकिसान सब मोहन मंदावी जी यहां पर पहुंच रहा है अब एक मेट से बाद में उसे आपकी सीधी बात करा पाऊंगा मोहन मंदावी जी आ हैं और वही बता पाएंगे कि आदिवासी समाथ के लिए कितनी बड़ी थती है ठीक है ठीक है तमाम जानकारी साजा करने के लिए और हमार साजुडने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद राजकुमर झाल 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 झाल